क्या आप अपने स्मार्टफोन को बेचने या एक्सचेंज करने की सोच रहे हैं? फोन बेचने या एक्सचेंज में नए फ़ोन लेने से पहले ये वीडियो को एक बार ज़रूर देखें। क्या आप अपने पुराने फ़ोन बेचने या एक्सचेंज करने के पहले फ़ोन को फॉर्मेट करते हैं? अगर बिना फॉर्मेट किए अपने फ़ोन को बेच दी हो तो कोई बात नहीं, इस वीडियो में इसका भी एक सोल्यूशन है। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है मेरे चैनल XavByte में। मेरा नाम जेवियर है और आप देख रहे हो मेरा चैनल XavByte। आप इस फेस्टिव सीजन में नए स्मार्टफोन की डील के दौरान पुराने फ़ोन को एक्सचेंज कर रहे हो या बेच रहे हो तब फ़ोन को सही तरीके से फॉर्मेट करने का ध्यान ज़रूर रखें। अगर फ़ोन को गलती से बिना फॉर्मेट किए एक्सचेंज कर दिए या बेच दिए हो तो ये ट्रिक ज़रूर आजमाएं ताकि आपका डेटा सिक्योर रहे। ये ट्रिक फ़ोन के चोरी होने या गुम हो जाने पर भी वर्क करेगा। तो इस वीडियो में मैं दो तरीके से फ़ोन को फॉर्मेट करने का तरीका बताऊंगा। पहला है ऑफलाइन और दूसरा है ऑनलाइन। फ़ोन का डेटा ऑफलाइन के साथ ऑनलाइन भी डिलीट किया जा सकता है। हम आपको इन दोनों प्रोसेस के बारे में बता रहे हैं। सबसे पहले बात करते हैं ऑफलाइन प्रोसेस की। ऑफलाइन प्रोसेस से फ़ोन को फॉर्मेट का तरीका बहुत ही सिंपल है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको फ़ोन की सेटिंग्स में चले जाना है और ये अलग अलग फ़ोन के मॉडल में अलग अलग हो सकता है। जैसे कि यहाँ Lenovo 8 में फ़ोन सेटिंग्स के अंदर रीसेट का ऑप्शन है और उसके अंदर फैक्ट्री सेटिंग रीसेट का ऑप्शन होता है। और Oppo phones में सेटिंग्स के अंदर एडिशनल सेटिंग्स के अंदर बैकअप एंड रीसेट के अंदर में ये ऑप्शन मिलता है। तो ये हो गया ऑफलाइन तरीका फ़ोन को।
XavByte को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिए। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय, thanks for watching.